Hello friends, welcome to straight zero. Straight zero के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Madhya Pradesh sport current affairs 2020, जो कि ईयरली ये वीडियो होगा और पूरे साल भर के जितने भी खेल जगत से जो भी प्रश्न बन सकते हैं MPPSC and other competitive exam के लिए, वो सभी इस वीडियो से यहाँ पे कवर अप हो जाएंगे। तो चलते हैं हमारे इस वीडियो की तरफ। फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों, मध्य प्रदेश सर्वोच्च खेल पुरस्कार 2020 में मुख्यतः 10 खिलाड़ियों को यहाँ पे विक्रम अवार्ड से सम्मानित किया गया और विश्वामित्र पुरस्कार, चूंकि दोस्तों जो खिलाड़ियों के कोच होते हैं उनको विश्वामित्र पुरस्कार दिया जाता है, तो इस वर्ष 3 कोचों को विश्वामित्र पुरस्कार दिया गया। देन 14 खिलाड़ियों को एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और दोस्तों भोपाल के इनाम और रहमान को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2019 में प्रोवाइड किया गया, इसलिए यह 2020 का भी ये माना जाएगा। तो हम इसके बारे में ब्रीफली डिस्कस करेंगे और समझेंगे कि अवार्ड का क्या महत्व होता है। तो सबसे ऑल सबसे पहले दोस्तों एकलव्य अवार्ड 2020 के बारे में चर्चा कर लेते हैं। एकलव्य अवार्ड चूंकि इसकी शुरुआत जो है उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी। यह अवार्ड मध्य प्रदेश राज्य के मूल निवासी जो होते हैं, मूल निवासी जो खिलाड़ी होते हैं उनको दिया जाता है और ऑलमोस्ट जिनकी एज 19 वर्ष से कम हो एवं जिन्होंने पिछले 5 वर्षों में कम से कम दोस्तों 2 बार और 2 वर्षों तक किसी भी राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धा में भाग लिया हो। और इस पुरस्कार में पचास हजार रुपये की राशि दी जाती है, साथ ही साथ एक ब्लेजर का प्रतीक और प्रमाण पत्र दिया जाता है एकलव्य पुरस्कार में। और दोस्तों आप समझते हैं कि 2020 में कौन-कौन से खिलाड़ी हैं जिनको एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों आपके सामने एक स्लाइड शो हो रही होगी जिसमें फर्स्ट ऑफ ऑल खिलाड़ियों के नाम और कौन सा खिलाड़ी कौन से खेल में उन्होंने महारत हासिल की है उनके भी नाम यहाँ पे दिए हुए हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आजाद शत्रु शर्मा, इन्हें दिया गया है काई काइकिंग कैनोइंग खेल में। दोस्तों काइकिंग कैनोइंग जो खेल है, आपने देखा होगा कि कोई झील या कोई छोटी नदी होती है, उसका अगर बहाव तेज होता है तो उस बहाव में एक नाव उतार दी जाती है और उस नाव में ऑलमोस्ट 4 खिलाड़ी बैठते हैं दोस्तों, और साथ ही साथ उनके हाथों में एक तैराक भी होता है जिसको हम बल्लम कहते हैं, उसके माध्यम से उस नाव को वो चलाते हैं छोटी सी, और उसी नाव दोस्तों वो पानी की धार के तहत साथ ही साथ चलता है जिसको हम काइकिंग कैनोइंग गेम यहाँ पे कहते हैं। नेक्स्ट दोस्तों हमारे खिलाड़ी हैं आदित्य दुबे, इन्हें सॉफ्ट टेनिस में दिया गया एकलव्य अवार्ड। नेक्स्ट है ऐश्वर्य, इन्हें शूटिंग में दिया गया एकलव्य अवार्ड। शूटिंग आप दोस्तों जानते होंगे कि 20 मीटर 30 मीटर की जो पिस्टल से शूटिंग की जाती है, निशानेबाजी, उसमें इनको दिया है ऐश्वर्य को। नेक्स्ट है दोस्तों गार्गी सिंह, इन्हें कराटे में मिला एकलव्य अवार्ड। अशिता पांडे, इन्हें ब्रूशू में मिला एकलव्य अवार्ड। दोस्तों वुशु एक काफ़ी टिपिकल गेम होता है जो कि ऑलमोस्ट बहुत चुनिंदा खिलाड़ी ही इसको खेल पाते हैं वुशु गेम। परम परम पदम बिरथरे, इन्हें तैराकी में दिया गया एकलव्य अवार्ड। तैराकी दोस्तों स्विमिंग कहते हैं। नेक्स्ट दोस्तों शंकर पांडे, इन्हें फेशिंग में दिया गया, फेशिंग फेशिंग में दिया गया एकलव्य अवार्ड। नेक्स्ट है अक्षत जोशी, इन्हें घुड़सवारी में, एंड अनुषा कुडुम्बाले, इन्हें टेबल टेनिस में, then Priyanshu Rajawat badminton and Govind Bairagi, इन्हें सेलिंग में दिया गया एकलव्य अवार्ड। नेक्स्ट दोस्तों कुछ खिलाड़ी दलीय खेलों से भी यहाँ पे आते हैं, जिन्हें, जिनमें से ऑलमोस्ट दो खिलाड़ी यहाँ पे चुने गए हैं एकलव्य अवार्ड के लिए, जिसमें से फर्स्ट हैं शिवांगी शर्मा, जिन्हें सॉफ्ट बॉल के लिए दिया गया, एंड इशिका शर्मा, जिन्हें हॉकी के लिए दिया गया एकलव्य अवार्ड। उसके बाद दोस्तों कुछ परंपरागत खेल भी हैं, जैसे कि शतरंज। शतरंज में दिया गया नित्यता जैन को एकलव्य अवार्ड। नेक्स्ट दोस्तों हम समझते हैं विक्रम पुरस्कार किसे दिया जाता है। दोस्तों विक्रम पुरस्कार जो है इसकी शुरुआत हुई थी 1990 में, और यह पुरस्कार अंतर्गत उस विजेता को दिया जाता है। और इसमें दोस्तों सबसे बड़ा जो खिलाड़ी होता है ऑलमोस्ट उन खिलाड़ियों को दिया जाता है जो मध्य प्रदेश राज्य के मूल निवासी तो हो ही हो, साथ ही साथ पाँच वर्ष से कम, माफ़ कीजिएगा, पाँच वर्षों से कम से कम दो वर्ष तक वो अंतर्राष्ट्रीय एवं राष्ट्रीय सीनियर वर्ग की स्पर्धा में उन्होंने भाग लिया हो। और यह पुरस्कार एक लाख रुपए की राशि एवं एक ब्लेजर साथ ही साथ उनको प्रोवाइड किया जाता है प्रतीक चिन्ह के साथ। अब दोस्तों 2020 में विक्रम पुरस्कार जो विजेता हैं वो 10 खिलाड़ियों को यहाँ पे मिला है विक्रम पुरस्कार। पहले हैं राजेश्वरी कुशराम, जिन्हें कैनिंग कयाकिंग में दिया गया है। उसके बाद फराज खान, इन्हें घुड़सवारी में, अद्वैत पागे इन्हें तैराकी में, मुस्कान किरार इन्हें दिया गया है आर्चरी। और उसके अलावा जो पांचवें और छठवें खिलाड़ी हैं Jai Meena soft tennis and Chinki Yadav, इन्हें शूटिंग में दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों दलीय जो क्षेत्र खेल होते हैं, क्योंकि विक्रम और एकलव्य और जितने भी खेल हैं मध्य प्रदेश के ऑलमोस्ट बड़े-बड़े, उनमें एक दलीय खेलों की अलग से एक टीम बनाई जाती है। तो इसमें दोस्तों परंपरागत खेलों में अगर हम देखें तो पूजा पारेख इन्हें सॉफ्ट बॉल में, उसके अलावा करिश्मा यादव इन्हें हॉकी में एंड जानकी बाई इन्हें जूडो में, उसके अलावा चंद्रकांत हरडे इन्हें थ्रो बॉल में दिया गया विक्रम अवार्ड। नेक्स्ट दोस्तों है विश्वामित्र पुरस्कार। विश्वामित्र पुरस्कार खिलाड़ियों के कोच को दिया जाता है, जो खिलाड़ी को यहाँ पे उन्हें खिलाने के लिए काफ़ी ज़्यादा मजबूत बनाते हैं, उनको एक अच्छी दिशा और निर्देश देते हैं, उनको दिया जाता है विश्वामित्र अवार्ड। इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे में और विश्वामित्र अवार्ड ऐसे खिलाड़ियों, ऐसे कोचों को माफ़ कीजिए माफ़ कीजिएगा, दिया जाता है जिनके जिनके कम से कम दो खिलाड़ियों ने पिछले पाँच वर्षों में कम से कम दो अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धा में भाग लिया हो और दो स्वर्ण पदक भी जीते हों और चार रजत पदक एवं छः कम से कम कांस्य पदक हासिल किया हो। ऐसे कोचों को दिया जाता है विश्वामित्र अवार्ड। और इसमें दोस्तों एक लाख रुपए की राशि प्रोवाइड की जाती है उन कोचों को, साथ ही साथ एक ब्लेजर और एक प्रमाण पत्र दिया जाता है। अब दोस्तों 2020 में दो कोच को यहाँ पे मिला है एंड then की दलीय खेल के भी एक यहाँ पे कोच हैं, दो कोच हैं जिनका नाम है अभिलाष एमटी जो कि इंदौर के हैं, ये बच्चों को तैराकी सिखाते हैं यानी स्विमिंग सिखाते हैं। Then दोस्तों गिरधारी लाल यादव ये बच्चों को सेलिंग गेम सिखाते हैं, सेलिंग गेम। और दलीय खेलों में आते हैं शरद जपे जो कि इंदौर से हैं, ये बच्चों को खो खो गेम सिखाते हैं। खो खो में बच्चों को उनको अच्छी खासा एक उनको मार्गदर्शन देते हैं, उनको अच्छा ट्रेंड बनाते हैं खो खो गेम में शरद जपे इंदौर से। नेक्स्ट दोस्तों खेल है लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार। यह दोस्तों 2019 में दिया गया था इनाम और रहमान को जो कि भोपाल के हैं, और इन्हें ऑलमोस्ट दोस्तों उन खिलाड़ियों को या उन व्यक्तियों को दिया जाता है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जिन्हें दोस्तों मध्य प्रदेश खेलों में विकास एवं प्रोत्साहन के लिए जीवन पर्यंत जिन्होंने योगदान दिया हो, खास करके दो और एक खेल पुरस्कार जो है इसकी शुरुआत 2002 से हुई थी और अभी प्रेजेंट टाइम पे जैसा कि मैंने आपको बताया ईमान और रहमान को दिया गया। ओलंपिक्स हॉकी खिलाड़ी हैं, रहे हैं इमाम, इनाम और रहमान भोपाल के हॉकी खिलाड़ी। नेक्स्ट दोस्तों हम कुछ इंटरनेशनल खेल्स के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट जो काउंसिल है यानी आईसीसी है, उसने यहाँ पे विराट कोहली को ओडीआई कैटेगरी का कैटेगरी का फर्स्ट रैंकिंग खिलाड़ी यहाँ पे घोषित किया है और 770 पॉइंट्स के साथ। उसके अलावा दोस्तों सेकंड रैंक पर हैं रोहित शर्मा एंड पाकिस्तान के बाबर आजम। उसके अलावा थर्ड रैंक पर हैं रोज टेलर और फोर्थ रैंक पर हैं अरोन फिची, फिफ्थ रैंक पर हैं। माफ़ कीजिएगा, भारत के जसप्रीत बुमराह यहाँ पे तीसरे रैंक पर आते हैं। Then दोस्तों जो आजम बाबर हैं वो यहाँ पे रोहित शर्मा के साथ कॉम्पीट करते हैं। तीसरे रॉस टेलर और चौथे रैंक पर अरोज फ्रेंच यहाँ पे आते हैं। तो एक काफ़ी महत्वपूर्ण ओडीआई का मैच होता है जो कि आईसीसी इसमें रैंकिंग डिसाइड करता है कि almost over in the world का सबसे बेहतरीन खिलाड़ी कौन सा है। नेक्स्ट दोस्तों जेहान दारूवाला, एक फार्मूला रेस जीतने वाले पहले भारतीय बने जिहान दारूवाला। जिहान दारूवाला दोस्तों जो है रेस ड्राइवर, चूंकि ये रेस ड्राइविंग करते हैं in four wheelers and then Daruvala ने साहिर बहरीन में साखिर ग्राफ प्री के दौरान दोस्तों फार्मूला टू रेस यहाँ पे जीत लिया है, जो कि भारत के पहले ऑलमोस्ट ए रेसर यहाँ पे बन चुके हैं जिहान दारूवाला। नेक्स्ट दोस्तों फार्मूला टू रेस में जीतने वाले पहले भारतीय हैं और प्रतियोगिता के अनुसार ये दूसरे स्थान पर जापान के जापान के यूकी सुडोला एवं तीसरे स्थान पर और खासकर जो टिकटुम रहे हैं, माफ़ कीजिएगा दूसरे स्थान पर रहे हैं यूकी सुडोला और तीसरे स्थान पर रहे हैं टिकटुम। तो एक काफ़ी महत्वपूर्ण आपके लिए प्रश्न हो जाता है जिहान दारूवाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, देश भर में खेलों के ऑलमोस्ट दोस्तों 1000 खेलो इंडिया केंद्र ने यहाँ पे घोषित किए, जो कि हमारे खेल मंत्री किरण रिजिजू, इनका काफ़ी बड़ा इसमें योगदान है। तो दोस्तों खेल मंत्री किरण रिजिजू ने अभी फिक्की के दसवें वैश्विक खेल सम्मेलन में ऑलमोस्ट टॉप 2020 के दौरान कहा कि केंद्र सरकार संन्यास ले चुके खिलाड़ियों को भी यहाँ पे रोजगार के उद्देश्य एवं देश भर में 1000 खेलो इंडिया यूथ केंद्र की यहाँ पे स्थापना करेगी और जो खिलाड़ी संन्यास ले चुके हैं वो यहाँ पे बच्चों को ट्रेंड करेंगे, उनको मार्गदर्शन देंगे और एक बेहतर खिलाड़ी निकालने की यहाँ पे कोशिश करेंगे। नेक्स्ट दोस्तों खेलो इंडिया कार्यक्रम के की जो शुरुआत है वो वर्ष 2018 से यहाँ पे की गई थी हमारे खेल मंत्री के द्वारा। नेक्स्ट दोस्तों अंकिता रैना ने जीता यहाँ पे आईटीएफ युगल किताब, आईटीएफ युगल टाइटल। भारत की टेनिस खिलाड़ी हैं अंकिता रैना, जिन्हें अभी हाल ही में जॉर्जिया की अपनी जोड़ी दार जिनके साथ में थी, उनका नाम था कैडरी गोगोडूजे के साथ मिलकर के एक लाख डॉलर का इनाम जीता। साथ ही साथ अल अल हबटूर महिला डबल्स का खिताब भी उन्होंने अपने नाम किया। नेक्स्ट दोस्तों अंकिता का यह सीजन जो है वो चौथा डबल्स फाइनल था, लेकिन यहाँ पे यह कैलेंडर में सबसे बड़ी ये ट्रॉफी है जिसका नाम है फॉर this महिला डबल्स, महिला डबल्स अल हबटूर, अल हबटूर, इसका आप जरूर नाम याद रखिएगा। दोस्तों अंकिता रैना भारतीय टेनिस खिलाड़ी और महिला एकल में वर्तमान में भारत की प्रथम इस रैंकिंग पर हैं। महिला टेनिस खिलाड़ी की प्रथम रैंक पर अंकिता रैना। उन्होंने दोस्तों यहाँ पे आईटीएफ महिला सर्किट में आठ एकल और चार युगल खिताब भी जीते हैं। आठ सिंगल और फोर्थ डबल टाइटल्स भी उन्होंने हासिल किए हैं आईटीएफ वुमन टाइटल्स के दौरान। तो दोस्तों आशा करता हूं आप इसे ज़रूर समझे होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें, फ्रेंड्स के साथ भी आप straightzero को शेयर कर सकते हो। Thank you.